नमस्कार दोस्तों, techhometips में आपका स्वागत है। आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही शानदार रवा केक, जिसे आप christmas cake भी कह सकते हैं। बिना अंडे के इस्तेमाल से बनाया है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है और बहुत हेल्दी केक बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए बनाना इसको शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने एक कप सूजी यानी semolina या रवा कहते हैं जिसको लिया है, और अब मैं इसमें डालूंगी आधा कप पिसी हुई चीनी। तो रवे में मैंने चीनी को डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप दही, जो बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे है, और इसे भी मैंने इसमें डाल दिया है। अभी क्या करेंगे, इसको अच्छे से थोड़ा सा मिला लेंगे। और अब मैं इतना ही यानी हाफ कप इसमें डाल रही हूँ दूध, जो भी बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे है। नॉर्मल दूध को मैंने उबाल के ठंडा कर लिया था और अब ये मैंने डाल दिया है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो देखिए, बेसिक इंग्रेडिएंट का दोस्तों यहाँ इस्तेमाल करना है और ढक के इसको बस 10 मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। इस तरह से देखिए इसकी कंसिस्टेंसी है जो बिल्कुल परफेक्ट है। और अब मैं इसमें एक चौथाई कप डाल रही हूँ तेल। यहाँ मैं ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कुछ मैंने ड्राई फ्रूट्स को देखिए ऑरेंज जूस में भिगा के रखा था लगभग एक घंटे। इसमें मैंने बादाम, काजू, अखरोट, किशमिश इस्तेमाल की है। थोड़े से मैंने टूटी फ्रूटी भी इसमें डाल दिए हैं और ये मैं इसमें डाल दूँगी इसका रस को बिल्कुल निकालते हुए। तो लगभग चार से पाँच चम्मच आप डाल सकते हैं। और इसमें फ्लेवर भी आ गया है, देखिए ऑरेंज फ्लेवर, क्योंकि मैंने ऑरेंज जूस में डिप किया था। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। सारी चीज़ों को अच्छे से देखिए मिला लेंगे, एक ही डायरेक्शन में यहाँ पर हम इसे मिलाएंगे। और देखिए बैटर हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। अभी मैंने यहाँ एक गोल केक टिन लिया है और इसमें अच्छे से मैंने ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया है और सारा ही बैटर मैं इसमें देखिए डाल दूंगी। दोस्तों अगर अभी तक आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ऊपर से देखिए मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दे रही हूँ टूटी फ्रूटी। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई को गैस पे गर्म करने के लिए रख दिया है और कढ़ाई यहाँ गर्म हो गई है, लगभग एक मिनट हो गया है। तो मैं इसमें एक बेस लगा के ऊपर से मैं एक केक टिन रख के ढक्कन लगा के इसको 30 मिनट तक सिम गैस फ्लेम में कुक करूँगी। 30 मिनट हो गए हैं दोस्तों, केक बिल्कुल बन के तैयार है, शानदार लग रहा है, काफ़ी अच्छा फूला है। तो चाकू डाल के मैंने चेक किया है, बिल्कुल परफेक्टली बेक हो गया है। गैस कर देंगे यहाँ पर बंद और पूरी तरह केक टिन को ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। केक टिन ठंडा हो गया था, मैंने केक रिलीज़ कर लिया और देखिए हमारा शानदार सूजी का केक, वो भी क्रिसमस प्लम केक जिसमें हमने ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, बन के बिल्कुल तैयार है। बहुत हेल्दी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा हेल्दी है और सबसे अच्छी बात है बहुत टेस्टी है। दोस्तों बिना तामझाम के हमारा कितना शानदार christmas cake बन के तैयार हो गया है। बच्चे जब भी मांगें तो ये सूजी का केक बना के खिलाइए। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।